एक चीज करना चाहता हूं एक छोटा सा वीडियो करना एक चोटा सा वीडियो एंड तक देखना आई जस्ट बीन रामेश्वर इन साउथ इंडिया रिसंटली तो हमने वहां पे एक चीज देखी है floating stone तैरता हुआ पत्थर 40 kg का on the water हम सबने सुना है पढ़ा है और देखा है रामायन में के बगवान राम ने ब्रीज बनाया था लंका जाने के लिए और जो stone यूज किये थे जो तैरते थे पानी के उपर और वहां से उन लोगों ने क्रॉस किया था और लंका गये थे सबने ये चीज देखी है राक सीरियल में पड़ी है या तो सुनी है लेकिन हमने साथ साथ देखा है रामेशवर में हम ग्रूप आप पीपल गए थे हम सब देखके आये वहां पे तो वी केन नोट बिलीव धाट वन के आप वीडियो कंटीनू करना आपको एंड में देखन तो मैं उठाने के लिए भी श्टगल कर रहा था तो वेन वेन वी सीन देखाने के लिए वहां पे तो वहां पे तो वह चीज मैं आपके साथ सेयर करना चाहता हूं अन बिलीवेबल रामेशवर अगर चांस मिले लाइफ में एक बार तो जाना बाविसकुंद में स्नान करना जो है वो एक completely different experience है और उसके बाद ये floating stone तेरता हूँ पत्थर पानी पे 40 किलो का पत्थर वो तेरता है पानी के उपर we cannot believe that one so I was trying to carry के मैं उठा सकू उसको लेकिन उठा भी नी सकता था उतना weight था उसका तो how can it floating on the water और उसके साथ एक बाजू में एक छोटा सा पत्थर था वो आज का पत्थर है वो हमने पानी में डाला तो वो डूब गया लेकिन वो 40 किलो का पत्थर वो पानी में डूबा ही नहीं unbelievable we have to believe in God हमने सबने देखा आया है सीरियल में सुना है और पड़ा है लेकिन मैंने हमने तो लाइव देखा है वहां जाके तो ये वीडियो कंटीनू करना यू विल सी देट चमतकार सून थैंक्स सो मुँच पाणी के से जए नहीं उटाएगा अंदर का ये चोटावा पतर ना हो भी रेड़ा तो नहीं देलो ये कितना वज़े ना जोना सेम पतर ये आज का पतर 200 ग्राम प्रुक्या थे चालीश केरो पानी में थे रहा है कि मौटी जेज पुर्चान नहीं है दीर से दीर से कड़कान नहीं हारा दीर से भाईया दो आज में चाहिए